उत्तर प्रदेश में दाढ़ी रखने की वजह से सस्पेंड हुए सब इंस्पेक्टर की फिर से हुई बहाली। हाल ही में उत्तर प्रदेश के बागपत ज़िले में सब इंस्पेक्टर Intisaar Ali को बिना इजाज़त दाढ़ी रखने के मामले में सस्पेंड कर दिया गया था। इस पूरे मामले में मीडिया ने Intisaar Ali से बात की तो उन्होंने बताया कि नवंबर 2019 में ही दाढ़ी रखने के लिए पुलिस डिपार्टमेंट से इजाज़त मांगी थी, मगर वो अभी तक पेंडिंग है। सस्पेंड होने के बाद Intisaar Ali ने मजबूरन अपनी दाढ़ी कटवा ली, जिसके बाद उन्हें फिर ड्यूटी पर वापस बुला लिया गया है। प्यारे देशवासियों, आपको मालूम है कि हमारा देश एक सेकुलर देश है, जहां हर नागरिक को अपने धर्म पर चलने की आज़ादी है। इसी तरह मुसलमान को भी पुलिस फोर्स में रहते हुए दाढ़ी रखने की छूट है, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि वो दाढ़ी रखने से पहले पुलिस डिपार्टमेंट से इजाज़त ले ले। आपको बता दें कि सिर्फ सिख धर्म के लोग ही पुलिस डिपार्टमेंट में बगैर इजाज़त के दाढ़ी रख सकते हैं। Intisaar Ali को सस्पेंड करने के बाद social media और मीडिया में इस पर काफ़ी चर्चा हुई। इस पूरे मामले को लेकर लोगों ने अपनी अपनी राय रखी। इस मामले में राइटर अशोक पांडे ने भी ट्वीट किया था कि कल यूपी में एक पुलिस इंस्पेक्टर को दाढ़ी रखने पर सस्पेंड की बात चल रही थी। ज़्यादातर लोगों का कहना था कि पुलिस अधिकारियों को दाढ़ी रखने की इजाज़त नहीं है। मैं भी सहमत था, पर आईपीएस डीजी वंजारा साहब ने अपनी एक तस्वीर पोस्ट की है जिसमें वो दाढ़ी में नजर आ रहे हैं। अब सोच में पड़ गया हूं कि क्या गुजरात में नियम अलग थे। इसी के साथ साथ इस मामले को लेकर एबीपी न्यूज़ की एंकर Rubika Liyaquat ने ट्वीट किया था और कहा था कि जो लोग Intisaar Ali पर हुई कार्रवाई को हिंदू मुस्लिम एंगल देने पर आमादा हैं, वो पुलिस ड्रेस मैनुअल कोड को अच्छे से पढ़ लें। और आगे उन्होंने लिखा कि इस्लाम में दाढ़ी रखना सुन्नत है, ज़रूरी नहीं। अगर दाढ़ी रखनी है तो इजाज़त ले लीजिए। पुलिस और सेना अनुशासन से चलता है। Rubika Liyaquat के इस ट्वीट के बाद लोगों ने उन्हें ट्रोल कर दिया। एक यूज़र ने लिखा कि हिंदू मुस्लिम करने का धंधा मीडिया और बीजेपी का है, देश की जनता के पास इतना फालतू टाइम नहीं। जिस तरह अभी तक Rubika Liyaquat इस मसले में लोगों को ज्ञान बांट रही हैं कि इस्लाम में दाढ़ी रखना ज़रूरी नहीं, इससे बेहतर होता कि अगर वो खुद इस्लाम और पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों का ज्ञान हासिल करती, क्योंकि आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान मर्दों को हुक्म दिया है कि अपनी दाढ़ी बढ़ाएं। याद रहे, पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर हुक्म पर हर मुसलमान को अमल करना ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह ने कुरान की सूरह हश्र आयत नंबर सात में कहा है कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दें उसे ले लो, यानी उस पर अमल करो, और जिससे रोकें उससे रुक जाओ। इस आयत से ये बात मालूम हुई कि एक मुसलमान का दाढ़ी रखना बहुत ज़रूरी है। Intisaar Ali उन सब लोगों के लिए एक मिसाल हैं जो एक पुलिस डिपार्टमेंट में रहते हुए दाढ़ी रखना चाहते हैं, लेकिन आज समाज में कई लोग ऐसे हैं जिन्हें कोई परेशानी या मुश्किल नहीं है, फिर भी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस पर अमल नहीं करते हैं। ऐसे तमाम लोगों को प्यारे नबी की हदीसों पर गौर करना चाहिए और दाढ़ी की अहमियत समझते हुए उसे रखना चाहिए।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।